Okay, so um, hi guys, this is uh, Gamingpro Ocean and uh, आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में अपन लोग बात करना है sanhok के zone you know shrinking shifts के बारे में कि sanhok पे जोन अगर आपको प्रेडिक्ट करना और जोन पे अगर आपको जाना है तो आप कैसे जा सकते हो, क्या क्या चीज़ें कर सकते हो, क्या चीज़ें यूज़ होती हैं sanhok में, उन सब चीज़ों पर अपन लोग बात करेंगे। तो शुरू करने से पहले गाइस, अगर आप लोग नए चैनल पे लाइक कीजिएगा इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिएगा अपने चैनल को, कॉज अब अगला गोल सीधा आ गया टू फिफ्टी के का, रुकने अपन वाले हैं नहीं। टू फिफ्टी के जितना जल्दी हो सके यार करवा दो। एंड sanhok की मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि छोटा सर्कल होता तो बहुत इंपॉर्टेंट होता, तो ये वीडियो एंड तक देखना यार, ये वीडियो आई होप कि आप लोग एंड तक देखोगे, ठीक है। एंड Instagram पे मेरे को फॉलो कर सकते हो आप, मेरा Instagram ये आपको आपके सामने आपको मेरा Instagram मिल जाएगा, as you can see, you know कहाँ पहुँचाने हमें फॉलोअर्स, करवाते रहो और क्या। ये मेरा Instagram है and yeah I I think I look good, I hope so. तो <laughs> करवा दो यार एंड शेयर करना अपने दोस्तों के साथ एंड मेरे को बताना कि इसके बाद आपको कौन से मैप की क्या चीज़ चाहिए, कौन से गन की ड्रिल चाहिए, मैं वो चीज़ आपके लाने का ट्राई करूंगा। बट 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 पहले अपन बात करेंगे sanhok के ऊपर सर्कल की। अब देखो PUBG mobile PUBG PC का सर्कल ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम होता है, मेटास थोड़े से अपडेट बाय अपडेट चेंज होता है अगर होते हैं तो। अपन जाएंगे एक एक वेबसाइट पे जिसका कि नाम है, तो ये इस कीबोर्ड पर टाइप भी नहीं होता यार, इसलिए मैं पहले से टाइप करके रखता हूँ चीज़ें, बट हाँ इस वेबसाइट पर जाएंगे, यहाँ पे हर एक गन का सब कुछ स्टैटिस्टिकल एनालिसिस मिलता है। एंड यहाँ पर अपन अपन लोग जाएंगे sanhok में। sanhok का मैप आप लोगों को पता है कैसा होता है क्या होता है, ठीक है। हाँ एक बार मैं ग्रिड्स भी ऑफ कर देता हूँ, मैं सीसी रखूँ, नहीं नहीं रखता सीसी, ग्रिड्स ऑफ कर रहा हूँ, कॉन्टूर्स डाल देता हूँ जस्ट इन केस ऐसे। तो कॉन्टूर्स बेसिकली ये बताते हैं कि एलिवेशन कितना ऊपर है, जहाँ पर आपको ये हंड्रेड दिख रहा है ये सौ मीटर होता है, मतलब फ्रॉम द सी लेवल, वो सब चीज़ें होती है। कॉन्टूर्स का ज़्यादा लेना देना नहीं है। अब sanhok पे अगर हम बात करें तो मोस्टली एक एरिया आप देख सकते हो कि ये जैसे एरियाज पूरे के पूरे रहते हैं, कुछ एरियाज एलिवेटेड है, कुछ एरियाज नहीं है, ठीक है। And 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 circles, Sanhok में सर्कल्स क्या करता है क्या नहीं, उस पर बात करेंगे। sanhok esports, esports पे कैसा डैमेज होता है। पहला 90 90 सेकंड, उसके बाद 120 सेकंड, 240 सेकंड, ये सब चीज़ रहती है। डीपीएस 0.4, ये सब आपको पता है। फेज़ वन से फेज़ नाइन तक सारा का सारा, ठीक है। टोटल साढ़े सात मिनट पे ऑब्वियसली सर्कल का वो पूरा सीन शुरू हो जाता है। एंड पहला सर्कल 2855 मतलब 2.8 किलोमीटर्स का होता है, दूसरा सर्कल इतना कम होता है, फिर कम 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 कम, ऐसे ये पूरा सर्कल का इन्फॉर्मेशन आपके पास रहता है इस वेबसाइट पर। फोर किलोमीटर्स का ऑब्वियसली अपना मैप होता है, फोर बाय फोर, वो चीज़ भी यहाँ पर लिखी है। So this is everything, 0.4, 0.6, 0.8, उसके बाद ऐसे करके ऑब्वियसली सर्कल डैमेज होता है। How is it different from Erangel, मैं बताता हूँ। एरेंगल पर डिफरेंस, वेट या this is this bad. 4.5 से आप सीधा रिड्यूस हो जाते हो।
2.8 पे जो डायमीटर है। यही यही एक चेंज निकल कर आता है obviously, otherwise damages and all तो मेरे ख्याल से ज़्यादा चेंज नहीं होने वाले हैं, एक्सेप्ट फॉर द फैक्ट कि यहाँ पर आपको 0.6 पहले देखने को मिलता है, उस पर 0.4 होता है। sanhok में मैं एक बात बताता हूँ, अगर आप सर्कल के बाहर हो ना, ज़्यादा बाहर भी हो, आप नहीं मरोगे इतनी जल्दी, अनटिल अनलेस आप वो एक क्रिटिकल एरिया पर हो सर्कल के, तब तक आप नहीं मरने वाले हो। That's like one of the things. Let's just go to this thing. अब सर्कल कैसे शिफ्ट होता है एंड क्या चीज़ होती है, मैं आपको एक गेम दिखाने वाला हूँ सर्कल की, sanhok की। प्लेन पाथ आपको पता चल चुका होगा कैसे, ऑब्वियसली ये देखो आप देख सकते हो प्लेन पाथ कैसे था। This was the plane path, once again just look at this. Plane ऐसे जा रहा है आप देख सकते हो, एंड प्लेन जाके यहाँ पर ख़त्म हो जाता है, राइट। पूरा का पूरा अपना प्लेन पाथ था। अब अपन लोग आगे बात करेंगे पहला सर्कल कैसे और कहाँ पर बनने वाला है इस गेम में। कुछ टीम्स बूट कैंप उतरी हैं ऑब्वियसली रूइंस की तरफ। सामी Sanhok is kind of an important मैं बोलूँगा topic to cover, because Erangel का मेटा आपको पता है, एक हार्ड शिफ्ट होगा, सेंटर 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 सेंटर, वो हार्ड शिफ्ट पहला सर्कल भी हो सकता है, दूसरा भी, तीसरा भी, चौथा भी, दसवां भी हो, दसवां तो होता ही नहीं, सॉरी, छठा भी हो सकता है, बट स्टिल एक हार्ड शिफ्ट तो होता ही होता है। sanhok में केस डिफरेंट है। sanhok में जैसे ही पहला सर्कल बनेगा, ये पहला सर्कल अपना, ठीक है, सर्कल आप देख सकते हो, नीचे वाला आइलैंड जो है रूइंस टू सामी, उस आइलैंड को जो कैंप चार्ली आइलैंड रहता है उधर पूरा कॉन्सेंट्रेटेड है। अब आगे मूव करते हैं, सब लोग अपना लूट रहे हैं, ब्लू जोन आना शुरू होगा। In a while you gonna see the blue zone, and ये ब्लू जोन आ रहा है slowly slowly, obviously blue zone पूरा का पूरा एरिया कवर करता हुआ। एंड जो हमने बात करी seven minutes and twenty nine seconds हो चुके हैं गेम में। यहाँ पर हमने बात क्या करी थी, सेवन मिनट थर्टी सेकंड पर पहला फेज आता है। So this is properly accurate data. अब सर्कल शिफ्ट मारेगा, सर्कल कमेंट सेक्शन में बताओ आपके अकॉर्डिंग सर्कल किधर जाना चाहिए, बिकॉज अभी सर्कल शिफ्ट मारने वाला है एंड सर्कल हार्ड शिफ्ट मारेगा। यस, सर्कल हार्ड शिफ्ट मारेगा नीचे, और सर्कल को एरियाज हटाने उनको सर्कल एक्चुअली sanhok के सर्कल कंसंट्रेटेड होता है आइलैंड्स पे। Sanhok is a cluster of islands, तीन आइलैंड्स हैं तो sanhok के सर्कल कॉन्सेंट्रेटेड रहते हैं आइलैंड्स पे। sanhok का सर्कल कभी ना कभी ट्राई करेगा खुद को एक आइलैंड पर लेकर जाने की। अब मेजोरिटी किसकी थी, नीचे वाले आइलैंड की। sanhok का सर्कल ट्राई करता है कि पहले या जब भी अगर मान लो ये आइलैंड और ये आइलैंड सर्कल में होता है, sanhok का सर्कल सेंट्रली कॉन्सेंट्रेटेड भी हो सकता था, बट देन एक हार्ड शिफ्ट एक आइलैंड पे तो मारेगा ही मारेगा। यहाँ पर इस केस में वो नीचे मार चुका है, ठीक है। अब फिर से ऑब्वियसली गेम स्टार्ट हो चुके हैं, आगे जा रहे हैं आगे जा रहे हैं। अब भी सर्कल को कहीं ना कहीं जाना है। अब सर्कल एक नॉमिनली सेंट्रलाइज शिफ्ट मार रहा है। ये सेंट्रलाइज इसलिए क्योंकि ये बहुत सारे एरिया सेंटर का सर्कल में आ रहा है, आप देख सकते हो बहुत सारे एरिया सर्कल में आ रहा है। जो पिछले सर्कल का सेंटर था उसमें लैंड की तरफ को सर्कल जा रहा है, दैट मीन sanhok पे लैंड प्रायोरिटाइज कभी कभी होगा, जरूरी नहीं है हर बार हो। This is kind of you can say sixty forty chance, because there are games, there are PMPL games as well जिसमें पानी, अब पानी दो टाइप का मानते हैं अपन लोग गेम में, ठीक है। एक होता है बाहर का पानी और एक होता है ये अंदर जो रिवर्स फ्लो करते हैं इनका पानी। ऑब्वियसली बाहर से ही आ रहा है, बट ये पानी की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहती है कि sanhok का सर्कल इनकी तरफ बने, बाहर की तरफ बहुत कम बनता है। बहुत कम शोर सर्कल्स हमें sanhok में देखने को मिलते हैं, ये बात आपको भी पता है। Rarest of the rarest cases होते हैं। अंदर की तरफ बन सकते हैं, ये अंदर के एरियाज में बन सकते हैं, there are highest of the chances. अब आते हैं अपन लोग आगे, अब देख सकते हो ये सर्कल अपना, अब सर्कल ऑब्वियसली आगे भी शिफ्ट मारेगा। हार्ड शिफ्ट sanhok की प्रायोरिटी रहती है, हार्ड शिफ्ट इसलिए रहती है, ये देखो सर्कल हार्ड शिफ्ट मारा नीचे, हार्ड शिफ्ट इसलिए प्रायोरिटी रहती है sanhok की बिकॉज sanhok में जोन से कम मौतें होती हैं अनटिल अनलेस आप बहुत क्रिटिकल कंडीशन में हो sanhok के अंदर, इसीलिए तो छोटा मैप है, आप जल्दी पैदल ही जा सकते हो एरियाज में। sanhok पैदल आप कैरी कर सकते हो, तभी बहुत कम लोग sanhok में गाड़ियां प्रेफर करते हैं, इसीलिए Sanhok is a map of hard shifts. बहुत हार्ड शिफ्ट्स देखने को मिलते हैं। हमने अभी तक दो हार्ड शिफ्ट्स देख लिए, एक सेंट्रलाइज हार्ड, पहला तो हार्ड था, दूसरा सेंट्रलाइज हार्ड था, तीसरा फिर से हार्ड शिफ्ट हुआ है। चौथा circle once again a centralised ish hard shift. इस डायरेक्शन में ऑब्वियसली ये स्लो साइड रहेगी सर्कल की, ये साइड फास्ट साइड रहने वाली है। अब फिर से यहाँ पर देख सकते हो ये साइड फास्ट साइड है सर्कल की, फास्ट साइड वो होती है जो ज़्यादा दूर है बिकॉज वहाँ से सर्कल जल्दी जल्दी आता है। स्लो साइड वो होती है जो क्लोज होती है सर्कल के, वाइट सर्कल के, बिकॉज वहाँ से सर्कल स्लोली मूव करते हैं। अब फिर से अपन लोग आगे जाएंगे, फिर से सर्कल मूव करना शुरू होगा and once again one hard shift. So Sanhok, Sanhok map कभी सगा नहीं है, sanhok मैप सांपों का मैप है और सांप किसी के सगे नहीं होते। This is one of the things, इस तरीके से आप याद रख सकते हो। Sanhok is a map of hard shifts and Sanhok is a map जहां पर वाटर एरिया अंदर वाला भी आ सकता है बट बाहर वाला बहुत रेयर चांस है। तो ये रहता है पूरा, आप देख सकते हो। इसके बाद ऑब्वियसली गेम खत्म होने वाली है थोड़ी देर में, एंड जब प्लेयर्स ऑब्वियसली चढ़ना चाहेंगे सर्कल के बाहर जाके ऑब्वियसली मार देंगे एंड गेम यहाँ पर खत्म हो जाता है। बट स्टिल एंड में सेंट्रलाइज जा रहा था, but Sanhok is a map जो पूरा का पूरा हार्ड शिफ्ट लेता है काफ़ी अच्छे तरीके से। सो आई गेस यही था पूरा का पूरा चीज़ बताने का sanhok के मैप्स के ऊपर। सो आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद है, अगर पसंद है लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब करना चैनल को। आई होप कि आप लोग करोगे। I'll see you uh, guys around in the next videos. Till then, uh, peace out guys. Have a really amazing day. Thank you.